नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके YouTube channel Finyoedge पे। jio financial services, Jio fin का जब आईपीओ आया, आईपीओ आने के बाद बहुत सारे इन्वेस्टर्स की ओर से यहाँ पे एक डिमांड क्रेज देखने को मिला था, क्योंकि रिलायंस इंडस्ट्रीज का नाम है इसके साथ। jio financial services के आईपीओ आने के बाद एक जबरदस्त share में बनता हुआ देखने को मिला है। और यहाँ पे जो अभी एक बात चल रहा है जहाँ पे jio financial हो सकता है, jio financial services जो है हो सकता है कि पेटीएम वॉलेट को एक्वायर कर ले। तो क्या कर सकता है अभी यहाँ पे jio financial services Paytm को एक्वायर करेगा, पेटीएम के जो वॉलेट है उसको एक्वायर करेगा। jio financial services के share में क्या चल रहा है, तो बहुत सारे अपडेट्स है दोस्तों, बहुत सारे चीज चल रहा है jio financial services में। हम लोग कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से वो आपको प्रोवाइड किया जाए। रिक्वेस्ट करते हैं दोस्तों वीडियो पे पूरा बने रहिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel Finyoedge को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिए Share Market से जुड़े कंटेंट पाने के लिए। jio financial services दोस्तों, इसका share का प्राइस देखते हैं तो अभी जो है लगभग 1.1% के आसपास share में तेजी बनता हुआ देखने को मिल रहा है। वही एक हफ्ते के अंदर 0.7% के आसपास तेजी बनाया है और एक महीने में 10.5% के आसपास तेजी बनाया है। तो यहाँ पे एक अच्छा खासा रिटर्न आप बोल सकते हैं कि jio financial services के share ने दिया है इन्वेस्टर्स को। तो अभी यहाँ पे एक महीने में देखते हैं, जहां पे एक महीने के अंदर जो इसका हाई प्राइस बनाया है jio financial services ने वो है 295.70 पैसे का, और बोल सकते हैं कि इसका जो लो प्राइस है एक महीने का 237.10 पैसे का। एक हफ्ते का जो हाई प्राइस है दोस्तों 281.10 पैसे का और जो लो प्राइस है 263.70 पैसे का। jio financial services का जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है 1,74,651.8 करोड़ का है। Price to book ratio 9.9 है, मतलब थोड़ा ज्यादा है प्राइस टू बुक रेशियो ऐसे दृष्टि में देखते हैं तो। फिलहाल jio financial services का जो टेक्निकल इन्फॉर्मेशन यहाँ पे देखने को मिल रहा है, जहां पे टेक्निकली जो है ये share एक न्यूट्रल लेवल पे चल रहा है। आरएसआई इंडिकेटर कह रहे हैं ये जो share है ना कि ओवरबॉट लेवल पे है, ना कि ओवरसोल्ड लेवल पे है। वही दोस्तों मैकडी इंडिकेटर कह रहे हैं ये जो share है एक बुलिश लेवल बना रहा है यहाँ पे। दोस्तों यहाँ पे jio financial services का थोड़ा हम लोग डिटेल में समझते हैं, जहाँ पे एक दिन का जो इन्फॉर्मेशन यहाँ पे जो अपडेट देखने को मिल रहा है बीएसएन से मिला के बीएसएन से मिला के एक दिन का जो इसका एवरेज है 15.4 मिलियन का, डिलीवरी परसेंटेज 55.2% का है और डिलीवरी वॉल्यूम 8.5 मिलियन का। एक हफ्ते का बीएसएनए से मिला के एवरेज देखने को मिल रहा है 28.5 मिलियन का, डिलीवरी परसेंटेज 41.1% का है और डिलीवरी वॉल्यूम जो है 11.7 मिलियन का है। एक महीने का बीएसएनए से मिला के एवरेज देखने को मिल रहा है 39 मिलियन का, डिलीवरी परसेंटेज 42.1% का है, डिलीवरी वॉल्यूम जो है 16.4 मिलियन का है। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं डिलीवरी परसेंटेज जो है बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है, डिलीवरी वॉल्यूम जो है यहाँ पे घटता हुआ देखने को मिल रहा है। शेयर होल्डिंग की बात करते हैं, प्रोमोटर्स के पास 47.12% का स्टेक है, एफआईएस के पास 19.83 परसेंट का स्टेक है, म्यूचुअल फंड के पास 4.91 परसेंट का स्टेक है, अदर इंस्टीट्यूशन के पास 8.25 परसेंट का स्टेक है और पब्लिक के पास 19.89 परसेंट का स्टेक है। दोस्तों यहाँ पे जो एफआईएस है, एफआईएस की बात करते हैं, जहाँ पे एफआईएस देख सकते हैं, एफआईएस के पास जो है एफआईएस के पास 21.83 परसेंट का स्टेक था। एफआईएस ने स्टेक घटा के 19.83 परसेंट का स्टेक कर दिया है। वही number of FII FPI investor जो है 1243 था, घटा के जो है 1051 कर दिया है। म्यूचुअल फंड की बात करते हैं दोस्तों, म्यूचुअल फंड के पास जो है 4.71 परसेंट का स्टेक था, स्टेक घटा के म्यूचुअल फंड ने म्यूचुअल फंड ने जो यहाँ पे 4.91 परसेंट का स्टेक कर दिया है। Number of mutual fund schemes 32 से घटा के 30 कर दिया गया है। तो अभी यहाँ पे जो बोल सकते हैं कि Share Market के एनालिस्ट है उन लोगों को लगता है कि आ, ये जो share है jio financial services इसमें और तेजी बन सकता है। यहाँ पे देख सकते हैं के आर चोस्की जो इनकी ओर से कुछ दिन पहले एक टारगेट प्राइस दिया गया था, जहाँ पे टारगेट प्राइस दिया गया था टू हंड्रेड नाइन्टी रुपीज का। ये एक टारगेट प्राइस दिया गया था के आर चोस्की से। अभी यहाँ पे jio financial services और पेटीएम का जो एक्विजिशन का बात चल रहा था, जहाँ पे बताया जा रहा था कि देखिए पेटीएम को जो है आरबीआई ने कुछ रिस्ट्रिक्शंस दिया है पेटीएम के वॉलेट को लेके। तो अभी उसके बाद अपडेट देखने को मिला है जहाँ पे jio financial services Paytm को एक्वायर कर लेगा, पेटीएम को खरीदेगा। तो उसके बाद jio financial services के से और से एक क्लेरिफिकेशन आया है, जहां पे इन लोगों ने बताया है कि पेटीएम को फिलहाल ये लोग खरीदेगा नहीं और जो भी ऐसे कुछ अगर अपडेट्स भी रहता है तो वो लोग इन्फॉर्मेशन दिया करेगा Share Market में। अभी आप देख सकते हैं जहाँ पे jio financial जो यहाँ पे इसको रिफ्यूज किया है, जो रूमर्स चल रहा था एक्विजिशन ऑफ पेटीएम वॉलेट, तो पेटीएम जो वॉलेट है उसको एक्विजिशन का जो रूमर्स था उसको इन लोगों ने फिलहाल बोल सकते हैं कि एक तरीके से जो डिनाई कर दिया, खारिज कर दिया। तो थोड़ा यहाँ पे हम लोग डिटेल में समझते हैं क्या चल रहा है jio financial services और पेटीएम के लेके। आप देख सकते हैं jio financial services जो है फिलहाल डिनाई किया है talks to acquire the crisis hit one ninety seven communication limited Paytm wallet. तो पेटीएम वॉलेट जो कि वन नाइन्टी सेवन कम्युनिकेशन का है, तो फिलहाल इन लोगों ने जो इसको खारिज कर दिया है कि ऐसा फिलहाल इनका कोई इरादा नहीं है कि पेटीएम को पेटीएम को वॉलेट को खरीदेगा। अभी यहाँ पे रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड जैसे फाइनेंशियल सर्विसेज आर्म जो यहाँ पे इन लोगों ने क्लेरिफाई किया है, जो कि एक पोटेंशियल एक्विजिशन था, जहाँ पे ये बताया जा रहा है कि ये जो है टोटली अगर देखते हैं तो एक तरीके से जो है एक र्यूमर्स है। एंड यहाँ पे देख सकते हैं कि इन लोगों ने जो ये भी इंफॉर्मेशन दिया है कि ऑलवेज जो है ये लोग हमेशा जो है ये लोग आ, मतलब बोल सकते हैं कि जो एक्सचेंज है, एक्सचेंज पे इंफॉर्मेशन देता है कि कुछ भी ऐसे रहेगा, तो फिलहाल यहाँ पे ऐसा कुछ भी अपडेट नहीं है। एंड the statement जो है यहाँ पे देख सकते हैं jio financial services की ओर से ये स्टेटमेंट तब दिया गया है जब एक्सचेंज ने यहाँ पे कुछ क्लेरिफिकेशंस मांगा है मीडिया रिपोर्ट्स के चलते। मीडिया में ऐसा चल रहा था कि jio financial services जो है पेटीएम वॉलेट को खरीदेगा। देखिए अभी क्या हुआ है, jio financial services जो मार्केट में एंट्री होने के बाद अगर देखेंगे तो बहुत सारे ऐसे चीज चल रहा है जहाँ पे jio financial services के बिजनेस को बढ़ा रहे हैं, जिसके चलते अभी जैसे कि अपडेट आया है जहाँ पे पेटीएम वॉलेट जो है उसको लेके कुछ इश्यूज हुआ है और पेटीएम वॉलेट को जो है पे पेटीएम को और यूज़ नहीं किया जाएगा। तो उसके बाद ऐसा लगने लगा कि jio financial services हो सकता है कि पेटीएम को, पेटीएम माफ कीजिए, पेटीएम वॉलेट को एक्वायर कर ली। तो ऐसे ही जैसे मीडिया में अपडेट चलते चलना शुरू हुआ तो एक्सचेंज की ओर से एक क्लेरिफिकेशन मांगा गया है jio financial services को के पास, और तभी jio financial services की ओर से जैसे ही क्लेरिफिकेशन मांगा गया jio financial services के पास, तभी इन लोगों ने जो एक यहाँ पे इन्फॉर्मेशन दिया है कि ऐसा फिलहाल कुछ भी नहीं है। And according to the reports जो कि H D F C bank limited है was also leading contender along with Jio Financial Services to acquire the wallet business of Paytm। अभी उसके बाद देखेंगे तो share में एक तेजी बनता हुआ देखने को मिला था, क्योंकि सबको लग रहा था कि अगर पेटीएम वॉलेट का मतलब बोल सकते कि एक्विजिशन जो है jio financial services अगर करता है तो उससे एक बहुत बड़ा फायदा jio financial service को हो सकता है। एनडीटीवी प्रॉफिट देख सकते हैं यहाँ पे जो उन लोगों ने बताया है कि reported that Paytm operate one ninety seven communications can not sell the wallet business of Paytm Payments Bank as recent restrictions on its activity by the central bank and यहाँ पे does not allow transfer of business। तो यहाँ पे एनडीटीवी प्रॉफिट की ओर से एक इन्फॉर्मेशन दिया गया है जहाँ पे पेटीएम जो है मतलब 197 कम्युनिकेशन जो है उसके जो पेटीएम वॉलेट है वो फिलहाल सेल नहीं कर सकता है मार्केट में, फिलहाल ये किसी के पास सेल नहीं कर सकता है, कुछ रिस्ट्रिक्शंस है यहाँ पे जिसके चलते एंड सेंट्रल बैंक जो है यहाँ पे does not allow transfer of business. फिलहाल यहाँ पे जो है इसके बिजनेस को जो है दूसरे कंपनी के पास ट्रांसफर करने के लिए परमिशन नहीं मिलेगा पेटीएम को। अभी यहाँ पे देख सकते हैं आरबीआई जो है, आरबीआई की ओर से कुछ ऐसे मेजर कंसर्न्स देखा गया था जहाँ पे पेटीएम मतलब पेटीएम वॉलेट को लेके, जिसके चलते जो इन लोगों ने पेटीएम को जो है पेटीएम पेमेंट्स बैंक को जो है रिस्ट्रिक्शन दिया है एंड यहाँ पे अंडरटेकिंग एनी फ्रेश डिपॉजिट और क्रेडिट ट्रांजैक्शन फ्रॉम फेब्रुआरी। तो पेटीएम वॉलेट का जो मतलब उसको मैं अगर कुछ भी डिपॉजिट या फिर क्रेडिट वगैरह जो है उसको बंद करने के लिए कहा था आरबीआई की ओर से, कुछ यहाँ पे ऐसे कुछ इन्फॉर्मेशन देखने के बाद या फिर ऐसे कुछ कंसर्न्स मेजर कंसर्न्स देखने के बाद, तो उसके बाद ये अपडेट आया था जहाँ पे jio financial services शायद से खरीद सकता है पेटीएम को। फिलहाल यहाँ पे जो देखने को मिल रहा है दोस्तों ऐसा कुछ भी नहीं है और पेटीएम अभी फिलहाल jio financial services या फिर किसी भी कंपनी के पास उसके बिजनेस को जो है ट्रांसफर नहीं कर सकते हैं या फिर बेच नहीं सकते हैं। आपको कैसा लगता है दोस्तों jio financial services का share, जरूर आप हमें कमेंट करके बताइए। उम्मीद है जो भी इन्फॉर्मेशन दिया है अच्छा लगा रहेगा। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल Finyoedge को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए।